अब हम बात, बात करने वाले हैं application of standard electrode potential E naught cell, ठीक है ना। चलिए भाई, पहली जो एप्लीकेशन है वो आती है कि देख भाई, अगर मैंने तुझे बताया, ध्यान रखना, सबसे पहले एप्लीकेशन क्या है, कंस्ट्रक्शन ऑफ the cell. अगर कभी भी तुझे चेक करना है कि ये सेल जो है, कोई भी पेपर में सेल दिख जाए और वो पूछने लगे कि भैया क्या ये सेल बन सकता है, क्या ये कंस्ट्रक्ट हो सकता है, तो उसके लिए सिर्फ ध्यान रखिए, आपने वैल्यू ऑफ ई नॉट निकालनी है, ई नॉट ऑफ सेल निकालनी है, और वो वैल्यू क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए। अगर वो पॉजिटिव आती है तो वो सेल क्या हो जाएगा, कंस्ट्रक्ट हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? इसी को अगर मैं एग्जाम्पल थ्रू बताना चाहूं तो मैं कहूंगा सिंपल देख, तू एक बात देख, मैंने तो सिंपल एक सेल बना के दिया, अरे जेड एन सॉलिड था, जेड एन टू पॉजिटिव था, गिविंग के सी you to positive है, गिविंग के सी you solid है, ठीक है ना, ठीक है, यही मैंने तुझे सेल बना के दे दिया। और मैं कुछ तुझे गिवन डाटा दे रहा हूं, वो पूछेगा तुझे कि ये गिवन तेरे पास डाटा होगा, तुझे बताना पड़ेगा क्या, क्या ये सेल बन सकता है या नहीं बन सकता है, ठीक है ना, ठीक है ना। मतलब अभी मैंने तुम्हें बताया था कि ये इलेक्ट्रोकेमिकल में से कहूं तो ये इलेक्ट्रोकेमिकल जो सेल है ना तुम्हारे पास, या फुल सेल है जो भी है, उसकी क्या है, ये सेल रिप्रेजेंटेशन है। अभी, अभी इससे अगला जो स्टेप सिखाने वाला हूं वो सेल रिप्रेजेंटेशन ही सिखाने वाला हूं, लेकिन अगर कैलकुलेट ई नॉट सेल के थ्रू कैसे बताना है कंस्ट्रक्शन ऑफ सेल, वो बता रहा हूं। देख भाई, मैं तुझे डाटा दिया, मैं तुझे डाटा क्या दिया, सिंपल मैंने फिर तुझे वही डाटा दे दिया। जेड एन टू पॉजिटिव था, जेड एन सॉलिड था, माइनस के zero point six seven six volt दे दिया। सिंपल कॉपर टू पॉजिटिव था, सिंपल कॉपर सॉलिड दे दिया। फर्दर में तुझे डाटा वही दे दिया, प्लस के जीरो पॉइंट थ्री फोर वोल्ट। और जब तू इसको अभी कैलकुलेट कर रहा था तेरे पास ई नॉट सेल की वैल्यू क्या आ रही थी रे, पॉजिटिव आ रही थी, और अगर आ रही थी तो इसका मतलब ये सेल क्या है, ये जो सेल है ये क्या है, कंस्ट्रक्ट हो जाएगा, कंस्ट्रक्ट होगा, ठीक है ना। ऐसे कितने भी सवाल आ जाएं क्या बता दोगे?